बहुत बहुत स्वागत है सभी का Padhai Karo Online पर। आज की क्लास के माध्यम से फाइनली हम BA 1st semester के लिए आपका political science का पूरा पूरा question paper लेके आ चुका हूँ। ये जो question paper आपका है BA 1st year तो लेकिन फर्स्ट सेमेस्टर के लिए आपका political science यानी राजनीति विज्ञान का पूरा पूरा question paper है। ये question paper इसी वर्ष का है, इसलिए इन सभी प्रश्नों को आपको रट के जाना है। इसके मैं साथ में आंसर भी कराता चलूंगा, इससे आपको कहीं पर भी जो इसका आंसर भी ढूंढने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और इस सॉल्व question paper के माध्यम से अपने एग्जाम की जो है इस पेपर में अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। वैसे तो मैंने जो है political science की जो है मैंने एक क्लासें करा दी हैं आपकी, जैसे कि model paper मैंने एक सॉल्व किया था और एक जो है महासंग्राम का वीडियो मैंने अपलोड किया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का जो है संपूर्ण आपके पाठ्यक्रम से, उसको यदि नहीं देखा है तो उसको भी देख लीजिएगा। यदि आपका पेपर कल ही पढ़ रहा है, आपने कुछ भी नहीं तैयार किया है, तो ये यदि आप वीडियो देख के चले जाते हैं तो गारंटी लेता हूँ अपनी इस political science यानी राजनीति विज्ञान में आप अच्छे नंबरों से पास हो पाओगे, क्योंकि इसमें जितने भी क्वेश्चन बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन हैं जो सभी विश्वविद्यालय में आपके यही कॉमन होने वाले हैं। इसलिए इन सभी प्रश्नों को आपको रट के ही आपको अपना एग्जाम देने जाना है। पेपर की हम बात करें तो दो घंटा आपका दिया जाएगा कर, करने को इसको समय, और पचहत्तर नंबर के पूरा पूरा आपका पेपर आएगा सभी विश्वविद्यालय में। मैंने आपके BA 1st year first semester में मैंने आपके सभी model paper और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का वीडियो ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड कर रखा है। यदि आपने नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेरा जब वीडियो देख रहे हो तो इस पर आप मेरा डिस्क्रिप्शन पर जब टच करोगे तो उसके नीचे आपको जो है उसी में जो है आपको इसका प्ले लिस्ट आपको मिल जाएगा। आप जाकर इसमें सभी सब्जेक्ट अपना कोई भी ले रखे हो, आपका एजुकेशन, सोशियोलॉजी, आपका हिंदी, इंग्लिश, सभी का मैंने जो है model paper मैंने सोल्व किया है। और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का भी वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है। आप यदि सीरीज बुक वगैरह कुछ भी नहीं खरीदते हैं तो आप बिना कुछ खरीदे आप मेरे चैनल के माध्यम से अपने एग्जाम की जो है बीए की तैयारी को बेहतर करके अपने एग्जाम में जो है नाइन्टी प्लस यहाँ से क्लियर कर सकते हो। इसमें एक आपको पेपर भी पढ़ना रहता है जो आपको फूड न्यूट्रिशन हाइजीन जो आपका कंपलसरी का आपका पेपर होता है, उसकी क्लासें मैंने चैप्टर वाइज मैंने करा दी हैं। यदि आपने नहीं देखा है तो आप जाकर उसकी भी क्लासें ज्वाइन कीजिएगा। और बहुत सारे विश्वविद्यालय के उसके भी मैंने पेपर सॉल्व कर रखा है, तो जाकर जरूर वॉच कीजिएगा। सारे वीडियो को प्ले लिस्ट में लेंगे, मेरे चैनल में चले जाना, आपको प्ले लिस्ट में आप जरूर देखिएगा। एक आपका माइनर का आपका पेपर होगा और माइनर का जो पेपर आपका होता है हमेशा ऑब्जेक्टिव आपका कराया जाता है, आपका जो है एम आर सीट पर होता है, एमसीक्यू का पेपर होता है, उसकी क्लास से भी मैंने करा दी है। बस आपको मेरे चैनल में जाना है, प्ले लिस्ट में आपको चेक करना है कौन सी प्ले लिस्ट है आपके जी काम की है। आप जाकर प्ले लिस्ट में सारे वीडियो वॉच कर सकते हैं। कंपलसरी के पेपर की प्ले लिस्ट अलग मैंने क्रिएट की है, माइनर के पेपर की प्ले लिस्ट मैंने अलग क्रिएट करी है। आप जाकर मेरे चैनल के माध्यम से सब कुछ आपका पूरा कवर हो जाएगा इसी का सिलेबस, इससे बाहर कुछ भी नहीं आपका है, सभी सब्जेक्ट मैंने ऑलरेडी कवर कर रखा है, जाकर जरूर वॉच कीजिएगा। हाँ, चैनल पर यदि फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि मैं चैनल पर बी ए बी एस सी की आठ सेमेस्टर के एग्जाम की तैयारी कराता हूँ, जिसकी वजह से अपने एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। चलेगा, हम देखेंगे आज के वीडियो पर political science यानी राजनीति विज्ञान के पेपर पे। सबसे पहले आपको यहाँ से जो है पेपर का आपको नेम देखना है, इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा आपका इंडियन आपका नेशनल मूवमेंट एंड जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। पेपर का आपका सिलेबस सेम ही रहेगा, सभी का पेपर के नेम सेम है। यूपी की जितने भी विश्वविद्यालय है सभी का पेपर सेम ही नेम ही सेम ही है। यदि हम कुछ यूनिवर्सिटी की बात कर ले तो वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जो कि जौनपुर में पड़ता है, और आपका जैसे कि माँ शाकंभरी विश्वविद्यालय आपका सहारनपुर हो गया, रज्जू भैया स्टेट विश्वविद्यालय आपका इलाहाबाद हो गया, और भी बहुत सारे विश्वविद्यालय जैसे कि सी एस कानपुर विश्वविद्यालय आपका हो गया, और और की हम बात करें तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय आपका हो गया। और भी बहुत सारे हमारे विश्वविद्यालय है, जैसा कि जो है महाराजा सुहेलदेव विश्वविद्यालय जो कि आजमगढ़ में पड़ता है, ये भी विश्वविद्यालय है। एम जी के आपका वाराणसी हो गया। बहुत सारे विश्वविद्यालय है जिसमें आपकी जो है लिखित की परीक्षा कराई जाती है। ये सभी विश्वविद्यालय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा पूरा पूरा question paper. चलेगा, हम पेपर पर चर्चा करेंगे, ज़्यादा समय न गवाते हुए। पेपर आपका इसी प्रकार का आपका सेम आने वाला है। आपका जो है पेपर तीन खंडों में आपका आएगा। सबसे पहले मैं सेक्शन ए के प्रश्नों पर चर्चा करूंगा। अब कुछ यूनिवर्सिटी में जो है सेक्शन ए में आपके दस प्रश्न पूछे जाते हैं। अब कुछ यूनिवर्सिटी में जो है पाँच ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन चाहे आपके जितने पूछे जाएँ सेक्शन ए में, लेकिन सभी प्रश्न, इससे कि ये खासियत होती है कि सेक्शन ए में कोई भी आपका एक जो है एक्स्ट्रा प्रश्न आपका नहीं दिया रहता है, इसलिए इसमें आपको सभी प्रश्न करना रहता है। मान लो आपको जो है सभी आपको प्रश्न नहीं आते हैं सेक्शन ए के, तो जितने आपको पता है, आपको उन्हें पढ़ा है उनको, तो उतने आप कर लीजिए। एक दो प्रश्न इधर छूट जाते हैं तो उनको छोड़ दीजिए। फिर लास्ट में आपको उसके बाद फिर आपको सेक्शन बी के कर लेना है, फिर आपको सेक्शन सी के कर लेना है। बाद में जो आपने सेक्शन ए के प्रश्न छोड़े हैं उसको लास्ट में बनाकर करना है, बीच में नहीं करने, कहीं पर आपको करना है, जिससे एग्जामिनर जब चेक करेगा तो उसको ज़्यादा उसका माइंड भी डाइवर्ट नहीं होगा और आसानी से अपने आपकी कॉपी चेक करेगा और आपको नंबर भी देते चले जाएगा। तो इस तरह से आपको करना है, चलेगा। वैसे तो मैं जितनी भी क्लासें मैंने करा रहा हूँ, यदि आप सारी क्लासें देख के जाते हैं तो इसमें बाहर का क्वेश्चन आने का कोई चांस ही नहीं बनता है। अब मेरी दो जो भी क्लासें मेरी हैं सभी सब्जेक्ट की, आप वॉच करके जाइएगा model paper से और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर से, गारंटी लेता हूँ इससे बाहर यदि कोई भी एग्जाम में प्रश्न आएगा तो कहीं ना चलेगा। इसका पहला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, चलेगा। इसका जो पहला क्वेश्चन आपका भारत छोड़ो आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जिस क्वेश्चन की हम बात करें तो इसकी जो शुरुआत हुई थी 8 अगस्त 1942 ईस्वी में जो है इसकी शुरुआत हुई थी, ये जो है आंदोलन हुआ था। और ये जो आंदोलन था भारत छोड़ो आंदोलन ने जो है भारतीयों में एक ऐसी जो है अपूर्व जो है जागृत उत्पन्न कर दी थी, भारतीयों में एक ऐसी जो है जागृत उत्पन्न कर दी थी, एक ऐसा जो है जोश उत्पन्न कर दिया था जिससे जो है ब्रिटेन के लिए जो है भारत पर, यानी ब्रिटेन के लोग जो शासन कर रहे थे भारत पर, उनको जो है शासन करना बहुत उनका मुश्किल हो गया था। ये आंदोलन जब से ये स्टार्ट हुआ आंदोलन जब, तो भारतीयों को एक ऐसी जागृति उत्पन्न हुई भारतीयों के अंदर कि वे भी चाहते थे हमारा देश आज़ाद हो, हम भी किसी को गुलाम ना हो। तो ये जो है कहीं ना कहीं आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण साबित रहा भारतीयों की जो है उनके पर जो अपने देश के पर जागृति उत्पन्न करने में। तो ये जो आंदोलन हुआ इससे जो है भारतीयों में जो एक, एक कह सकते हो अपूर्व एक जागृति उत्पन्न हुई, जिससे जो है ब्रिटेन के लिए जो है भारत पर लंबे समय तक शासन करना जो है बहुत ही मुश्किल हो गया। और जो है यहाँ से एसी बनर्जी ने लिखा भी इसके, उन्होंने कहा है कि इस विद्रोह के जो है परिणाम स्वरूप जो है अधिराज की पुरानी मांग जो सर्वथा समाप्त हो गई और उसका स्थान जो है पूर्ण स्वतंत्र की जो है मांग की ओर ले गया। यानी कहना का मतलब इन्होंने कहा है कि पहले जैसा कि जो है ये जो परिणाम स्वरूप जो अधिराज्य था पहले, ये पुरानी मांग सर्वथा जो है समाप्त हो गया। पहले जो शासन था गुलामी का, इस आंदोलन के बाद जो कहीं ना कहीं एक लोगों में जागृति उत्पन्न हुई, एक अपने देश के प्रति जो है आज़ादी के प्रति कहीं ना कहीं देखा जाए कराने में इनका काफ़ी जो है उनको इस आंदोलन के तहत जो उनमें एक जागृत उत्पन्न हुई। तो इनका कहना मतलब ये है कि इस आंदोलन के तहत जो है उनका जो है पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की और जो है उनका मन को और जो है ढकेला और साथ ही जो है इस आंदोलन ने जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो है ये इस आंदोलन ने जो है भारतीय स्वतंत्रता के लिए जो है पृष्ठभूमि भी जो है तैयार की। ये जो आंदोलन हुआ जिससे देश प्रेम की भावना जागी और देश के लोगों को जो है अपना स्वयं का शासन करने के लिए जो है प्रेरणा भी मिली और इससे सभी भी जो है देश के नागरिकों ने जो है एकजुट करके जो है देश को आज़ादी दिलाने के लिए काफ़ी जो है कह सकते हो कार्य भी किए। और जो है अगस्त क्रांति, ये जो कर, ये जो आंदोलन हुआ भारतीय आपका ये आंदोलन जो हुआ है, ठीक है, तो ये जो है ये अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि अगस्त क्रांति जो है, क्योंकि ये जो आंदोलन हुआ था अगस्त में हुआ था 8 अगस्त को, तो ये जो आंदोलन था आपका यहाँ से देख लीजिएगा, क्योंकि अगस्त आंदोलन भी पूछ सकता है, तो 8 अगस्त 1942 में आंदोलन हुआ था, तो इसे जो है अगस्त आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। अगस्त क्रांति था जो है अत्याचार एवं जो है दमन के विरुद्ध जो है भारतीय जनता का विद्रोह भी था और यह जो क्रांति जो है जनता में उत्पन्न जो है नवीन उत्साह तथा गरिमा के जो है सूचक भी थी। और इस आंदोलन के कारण जो है अमेरिका ब्रिटेन के जो है जनमत इतना अधिक भारत के पक्ष में हो गया था जिससे अंग्रेजों को जो है विवश होकर भारत छोड़ना पड़ा। तो इतनी आपको परिभाषा लिख देना, क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। अगला देखिएगा, चलेगा 1935 के जो है भारतीय शासन अधिनियम की मुख्य आपको विशेषता बताना है। फिर अगला देखिएगा, संवैधानिक उपचार का जो है आपको अधिकार आपको बताना है उपचारों का। अगला भी क्वेश्चन आपका फंडामेंटल से ड्यूटीज का, जिसको हम मौलिक कर्तव्य क्वेश्चन, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण हंड्रेड परसेंट एग्जाम में फंसेंगे। यदि आपके पास सीरीज या बुक वगैरह होगा तो आप टिक भी लगा कर उस तरह से भी आपको तैयार कर लीजिएगा। लास्ट में भी क्वेश्चन दिया कि भारतीय संविधान की जो है मुख्य आपको स्रोत आपको बताना है। चलिएगा हम सभी प्रश्न देखेंगे। पहले 1935 के हम विशेषताएं देखेंगे। चलेगा 1935 की हम विशेषताओं की बात करें तो इस अधिनियम ने जो है भारत में संघीय शासन की जो शुरुआत की और इसमें जो है केंद्र और राज्यों के बीच जो शक्तियों का बंटवारा किया गया। ये जो अधिनियम था आपका भारत सरकार अधिनियम 1935, ये जो था इसकी जो मुख्य विशेषता था इसमें क्या था कि केंद्र और राज्यों के बीच जो शक्तियां था इसको इसमें जो है बंटवारा किया गया और साथ ही इस अधिनियम के तहत जो केंद्र और जो है इकाइयों के बीच शक्तियों का जो बंटवारा तीन सूचियों में तैयार किया गया। इसमें जो बंटवारा किया गया केंद्र और राज्य के बीच में, तो इसकी तीन सूचियां थी। पहली थी आपकी जो है संघीय सूची, दूसरी थी आपकी राज्य सूची, फिर जो है समवर्ती सूची। तो इसके जो है तीन सूचियों में इसको जो है विभाजित किया गया और इस अधिनियम के तहत जो है प्रांतीय स्तर पर जो है स्वच्छता की जो है शुरुआत भी हुई और इस अधिनियम के तहत जो है प्रांतीय और जो संघीय स्तर पर जो है प्रत्यक्ष चुनाव की जो है शुरुआत भी हुई और जो है इस अधिनियम के तहत जो है महिलाओं को जो है पुरुष के समान जो है अधिकार भी दिए गए और इस अधिनियम के तहत जो है मताधिकार को जो है जनसंख्या से जो है तीन प्रतिशत से बढ़ाकर जो है चौदह प्रतिशत जो है कर दिया गया। और इस अधिनियम से जो है मुसलमान, सिख और जो है अन्य लोगों के लिए जो है पृथक जो है निर्वाचित की जो है व्यवस्था भी की गई। और इस अधिनियम में जो है राज्यपाल को जो है महत्वपूर्ण जो है आपातकालीन शक्तियाँ भी दी गई। और इस अधिनियम से जो है भारतीय और जो है अंग्रेजों के बीच जो स्वतंत्रता की जो है लिए बातचीत का जो है आधार भी ये अधिनियम बना। तो इतनी आपको इसकी विशेषता लिख देना है। अगला देखिएगा, संवैधानिक उपचारों का आपका अधिकार क्या है, क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में फंसेगा। तो आपके संवैधानिक उपचारों के हम अधिकार की बात कर ले तो ये आपके भारतीय संविधान के आपके जो आर्टिकल आपका जो है बत्तीस और जो है आर्टिकल आपका जो है दो सौ छब्बीस, इसके तहत जो है भारतीय आपके जो है संवैधानिक उपचारों का इसमें जिक्र किया गया है। और इसमें कहा गया है कि ये जो है भारत जो आपका संवैधानिक उपचार, ये जो उपचार है का अधिकार है, ये एक जो है मौलिक अधिकार है। ये क्या है, एक ये मौलिक अधिकार है और यह जो है अधिकार देश के जो है नागरिक और जो है उसके मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के मामले में जो है उच्च अधिकारियों से जो है निवारण मांगने का अधिकार ये देता है। और देखेंगे इसके हम बात करें तो इस अधिकार के तहत जो है सर्वोच्च न्यायालय और जो है उच्च न्यायालय को जो है मौलिक अधिकारों को जो है लागू करने का भी अधिकार है। तो इस अधिकार के तहत आपके जो है सर्वोच्च जो न्यायालय है और आपका जो उच्च न्यायालय है इसको जो है मौलिक अधिकारों को जो है लागू करने का अधिकार भी प्राप्त हुआ है। और जो इस अधिकार के तहत जो है स्थानीय न्यायालय का जो भी अधिकार का जो है विस्तार करने का अधिकार, यानी जो है इस अधिकार के तहत जो आपके स्थानीय जो न्यायालय है इसको भी जो है अपने अधिकारों का विस्तार करने, इसका जो है फैलाने का भी अधिकार दिया गया है। और इस अधिकार के तहत जो है सर्वोच्च न्यायालय और जो उच्च न्यायालय जो है ये रिट जारी कर सकते हैं। और इस अधिकार का मकसद जो है ये मूल मूल अधिकारों को जो है संरक्षण के लिए गारंटी देना, उसका जो है प्रभावी, सुलभ और जो है संक्षिप्त उपचारों की व्यवस्था करना इसका उद्देश्य है। और इससे कुछ जुड़े और भी महत्वपूर्ण बिंदु है आपके जो है संवैधानिक उपचारों से, जैसे कि संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है ये मौलिक अधिकारों का जो है एक रक्षा उपाय है। और जो है इस अधिकार के तहत जो है कोई भी व्यक्ति मौलिक अधिकारों के जो उल्लंघन के मामले में जो है अदालत जा सकता है। और इस अधिकार के तहत जो है गिरफ्तारी का आदेश जारी करने वाले अधिकारों अधिकारी को जो है आदेश दिया जाता है कि वह जो है बंदी को जो है न्यायाधीश के सामने उपस्थित करे और उसके जो है कैद करने की जो है वजह भी बताए। तो इस तरह से आपको लिख देना। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया है कि मौलिक कर्तव्य क्या है। क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण एग्जाम में शत प्रतिशत आपके फंसेगा, देखिएगा इसको। तो भारत के जो है नागरिक को जो है संविधान द्वारा कुछ जो है नैतिक दायित्व दिए गए हैं। ये जो है कर्तव्य जो होते हैं ये नागरिकों को जो है देशभक्ति, राष्ट्रीय एकता और भाईचारे की भावना को जो है बढ़ा बढ़ावा देने के लिए जो है दिए गए हैं। और मौलिक कर्तव्यों के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, जैसा कि जो मौलिक कर्तव्य है आपके संविधान के जो है आपके भाग चार में जो है आर्टिकल आपके जो है इक्यावन ए के तहत जो है इसको जो है बताया गया है, इसमें जिक्र इसका किया गया है। और मौलिक कर्तव्य को जो है आपका बयालीसवें संशोधन अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर के जरिए जो है इसको जोड़ा गया है। और इस कर्तव्यों को जो है स्वर्ण सिंह आपका समिति की जो है सिफारिश पर जो है जोड़ा गया था। इस जो है जो मौलिक कर्तव्यों की जो संख्या थी ये पहले जो है दस थी, अब जो है लेकिन छियासवें आपके संशोधन अधिनियम के तहत जो है इसकी जैसे जो संख्या बढ़ गई है वो आपकी जो है ग्यारह कर दी गई है। और इस कर्तव्यों को जो है नैतिक रूप में जो है लागू किया जाता है और कानून के जरिए इसको है नहीं जो है ये जो कर्तव्य है इसको नैतिक रूप में जो है लागू किया जाता है, कानून के जरिए नहीं किया जाता है। और ये जो है भारत में जो है छः जनवरी को जो है मौलिक कर्तव्य दिवस जो है मनाया जाता है। तो भारत में जो है छः जनवरी जो होता है यह मौलिक कर्तव्य के रूप में मनाया जाता है।
और मौलिक कर्तव्य का मकसद जो होता है ये भारत नागरिकों को जो है एहसास कराना है कि जो है देश की रक्षा करना उसकी और राष्ट्र की जो है सद्भावना को जो है बढ़ावा देना, भाईचारे की भावना को बढ़ावा देना, तो ये सारे इसका कर्तव्य रहता है। और मौलिक कर्तव्य के उदाहरण की हम बात कर ले तो मौलिक मौलिक जो कर्तव्य होते हैं उसका यही उद्देश्य रहता है कि अपने जो है संविधान का आपको पालन करना चाहिए, ठीक है, राष्ट्रीय ध्वज का जो है सम्मान करना चाहिए, राष्ट्रगान का सम्मान करना चाहिए और देश की रक्षा करना चाहिए। तो ये सारे जो इसका कर्तव्य रहते हैं। चलेगा, अगला देखेंगे। भारतीय संविधान के जो है प्रमुख आपको स्रोत बताना है। तो क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण एग्जाम में फंसेगा। तो ब्रिटेन के संविधान से क्या लिया गया है, तो ब्रिटेन के संविधान से तो हम बात कर लें तो संसदीय आपके शासन जो पद्धति है ये आपकी जो है ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। और लोकसभा था जो है विधानसभा के प्रति जो है मंत्रिमंडल का जो है सामूहिक आपका उत्तरदायित्व राष्ट्रपति जो है औपचारिक स्थित संसद एवं जो है विधानमंडलों की प्रक्रिया तथा उसके जो है सदस्यों के जो है विशेष विशेष अधिकार एवं जो है उन्मुक्तियाँ भी इसमें शामिल है। और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से हम के संविधान से क्या लिया गया है, तो इससे जो है संघात्मक शासन प्रणाली इससे ली गई है। इसके जो है मूल अधिकार और जो स्वतंत्रता एवं जो है निष्पक्ष न्यायपालिका, न्याय पुनरावलोकन का सिद्धांत और जो है उपराष्ट्रपति का पद, ये सब जो है जो है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से के संविधान से लिया गया है। और फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है, तो इसके संविधान से जो है आपका गणतंत्रात्मक जो है शासन व्यवस्था जो है ये फ्रांस के संविधान से लिया गया है। अगला देखिएगा, कनाडा के हम संविधान की बात करें तो कन, कन, कनाडा के संविधान से जो है ये जो है संघ और जो है राज्यों के मध्य जो है शक्तियों का जो है विभाजन जो कि कनाडा के संविधान से लिया गया है भारत में। और आयरलैंड के संविधान से क्या लिया गया है, तो इससे जो है नीति तत्व, नीति तत्व जो है आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। क्वेश्चन एग्जाम में फंस सकता है कि नीति तत्वों का उल्लेख कीजिए, क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अगला देखिएगा, जर्मनी के संविधान से जो है आपातकालीन का जो है आपातकालीन जो है ये उपबंध लिया गया है। और जो है सोवियत संघ संविधान से जो है मूल कर्तव्य लिए गए हैं। और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से जो है समवर्ती सूची ली गई है। और दक्षिण अफ्रीका के संविधान से जो है इस जो है हाँ संविधान में जो है संशोधन की प्रक्रिया ली गई है। और जापान के संविधान से जो है आपके जो है अनुच्छेद इक्कीस की जो है शब्दावली ली गई है। और आपके भारतीय शासन अधिनियम जो कि 1935 से जो है केंद्र और राज्यों के मध्य जो है शक्तियों का विवरण जो है कि जो है सूचियाँ इससे जो है ली गई हैं। तो ये सारे इसके जो है स्रोत थे भारतीय संविधान के। अगला देखिएगा, नागरिकता के प्रकार आपको बताना है, यानी टाइप्स ऑफ सिटीजनशिप, और जो है राइट ऑफ फ्रीडम यानी स्वतंत्रता का अधिकार क्या होता है। फिर जो है विधि के समय समानता का अधिकार, हम तीनों क्वेश्चन अब हम देखेंगे। चलेगा, अगला क्वेश्चन भी आपका, भारत में जो है नागरिकता के लिए क्या प्रावधान होते हैं, नागरिकता लेने के लिए, यहाँ की सदस्यता लेने के लिए क्या इसके जो है प्रावधान रहते हैं आपको बताना है। तो भारतीय संविधान में जो है कि दूसरे भाग के जो है अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक जो है नागरिकता का जो है प्रावधान जो है इसमें कह सकते हो, इसमें जिक्र किया गया, प्रावधान दिया गया है। और किसी भी राज्य की जनसंख्या को जो है दो भागों में विभाजित किया जाता है। प्रथम होता है प्राथमिक नागरिक, द्वितीय होता है विदेशी नागरिक। यानी जो जो उस राज्य का, उस देश का जो नागरिक होता है वो दो प्रकार का हो सकता है, या तो वहाँ का प्राथमिक नागरिक होगा या फिर जो है विदेशी नागरिक होगा। तो देश के जो है नागरिकों को जो है सभी जो है प्रशासनिक, कानूनी एवं जो है राजनीतिक अधिकार प्राप्त है। यानी देश का जो नागरिक हो उसको जो है सभी जो है कह सकते हो कानूनी और जो है राजनीतिक जो है अधिकार उसको प्राप्त है यहाँ के रहने की नागरिकता के लिए। जबकि विदेशी जो आपके होते हैं नागरिक होते हैं, इसको जो है अधिकार नहीं मिलते हैं। और संविधान लागू होने के समय जो है नागरिकता का जो है प्रश्न विशेष जो है महत्व का हो गया था, क्योंकि जो है संविधान के कुछ जो है विशेष प्रावधान उन्हीं लोगों के लिए जो है जो भारत के नागरिक होने के हकदार थे और भारतीय जो है इसको निम्न प्रकार जो है भारतीय नागरिकता पर जो है प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए प्रावधान दिए गए हैं। यदि आप विदेशी हैं तो आपको कुछ फॉलो करना पड़ेगा, कुछ आपको कह सकते हो कुछ इसके नियम कानून है यहाँ की सदस्यता लेने के लिए, तभी आप जो है भारतीय सदस्यता आप ले सकते हो। तो कौन कौन से, जैसे कि जो है भारतीय संविधान यानी संविधान लागू होने के समय जो है भारत के नागरिकों को क्या प्रावधान थे, तो ऐसे में जो है व्यक्ति जो संविधान लागू होने के समय ही जो है भारत के नागरिक हो गए थे, तो यहाँ के नागरिक मूल माने जाते हैं। और हम देखें तो आपका भारतीय जो संविधान था भारतीयों का, ये लागू होने से पूर्व आपका जो है, जो कि ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तो भारत के नागरिक थे और वे संविधान लागू होने के बाद स्वतः जो है भारत के नागरिक हो गए। कहना मतलब जब ये संविधान लागू हुआ उससे पहले चाहे विदेशी यहाँ का आदमी रहा हो भारत में या फिर कहीं किसी भी देश का रहा हो, तो संविधान लागू होने के बाद यहाँ के जितने भी भारत के व्यक्ति थे वे सभी भारतीय हो गए थे। लेकिन अब बाद में यदि आप यहाँ से अब आके बसों के संविधान लागू होने के बाद, तो यहाँ के लिए आपको नागरिकता इतनी जल्दी नहीं दी जाएगी। कुछ इसके प्रावधान हैं, कुछ इसके नियम कानून हैं जिसके तहत आप जो है नागरिकता यहाँ के जो है प्रदान कर सकते हो। तो आगे बिंदु में दिया गया है, कोई व्यक्ति जो है जिसका जो है भारत के जो है राज्य क्षेत्र में अधिवास है और भारत के जो है राज्य क्षेत्र में जन्म हुआ है, वह जो है भारत का नागरिक हो जाएगा। कहना मतलब आप भारत के किसी भी क्षेत्र में रहते हो, आपका जन्म हुआ हो, तो आपको नागरिकता प्राप्त करने की कोई अधिकार नहीं। कहना मतलब आप यहाँ के पहले से ही जो है भारत के नागरिक हो आप, और चाहे आपके जो है माता पिता किसी भी जो है की जो है कोई भी नागरिकता हो, यानी आपके चाहे यानी आपके मान लो आप विदेशी थे, आपके माता पिता आपके यहाँ आकर वे जो है नागरिकता यहाँ से प्रदान कर लिया था, लेकिन अब आपका जन्म हुआ यहाँ पर तो आप जो है भारतीय ही कहलाओगे। कहना मतलब इनका यह है। और देखो भारत के जो है राज्य क्षेत्र के में जो है अधिवास करने वाले कोई भी व्यक्ति जो है जिसके जो है माता या फिर जो है पिता में कोई भारतीय के जो है राज्य क्षेत्र में जन्म लिया था और उसके माता पिता को जो है राष्ट्रीय कुछ भी जो है राष्ट्रीय कुछ भी हो वह जो है भारत का नागरिक होगा। और जो है किसी व्यक्ति के जो है माता पिता या फिर जो है उससे किसी का जो है जन्म भारत में हुआ है तो जो है उसकी संतानें स्वतः जो है भारतीय नागरिक होंगी। देखेंगे।
स्वतंत्रता का अधिकार क्या है? क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण। स्वतंत्रता के अधिकार की हम कोई बात कर ले तो आपके जो आर्टिकल आपका दिया हुआ है आपका उन्नीस से लेकर जो है बाईस तक जो है आपके स्वतंत्रता का अधिकार का जिक्र किया गया। इसमें जो है नागरिकों को जो स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान किया गया है और प्रत्येक जो है नागरिक को जो है अपने आचार विचार, अभिव्यक्ति, आवास निवास, टहलने घूमने की घूमने की जो है स्वतंत्रता दी है, सभा करने की स्वतंत्रता दी है, कोई भी चीज़ यानी जो है आप करने की यहाँ से स्वतंत्रता दी गई है। उन्नीस आपके आर्टिकल जो है उन्नीस से लेकर बाईस तक के और अनुच्छेद आपके जो है उन्नीस द्वारा जो है नागरिकों को जो है सात जो है स्वतंत्रताएं जो है प्रदान की गई हैं। ठीक है, चलेगा। अगला देखिएगा, विधि के समक्ष जो है समानता का अधिकार क्या क्वेश्चन काफी ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी हम देखेंगे। समानता का जो अधिकार जो है ये प्रजातंत्र का एक आधार स्तंभ है। समानता का जो अधिकार है ये प्रजातंत्र का जो है एक आधार स्तंभ है और अतएव जो है भारतीय संविधान के आर्टिकल जो कि चौदह से लेकर जो है अट्ठारह तक जो है समानता का अधिकार का जो है वर्णन किया गया है। और भारतीय संविधान में वर्णित जो है आपका जो चौदह में कहा गया है कि भारत क्षेत्र के अंतर्गत सभी जो है व्यक्ति कानून के बराबर जो है सामने बराबर रहेंगे, यानी कानून जो होगा सभी व्यक्तियों के लिए समान रहेगा तथा जो है कानून रूप जो है कानून जो है समान रूप से सबको जो है आरक्षण देगा और संविधान की जो है प्रस्तावना में जो है प्रत्येक जो है व्यक्ति को प्रतिष्ठा, उसकी अवसर और जो है समानता प्रदान करने की जो है घोषणा की गई है। और कानून के जो है समक्ष समानता ब्रिटिश समान विधि से जो है तथा जो है कानून द्वारा समान आरक्षण अमेरिका के संविधान से लिया गया है। और कानून के जो है समक्ष जो है समानता का अधिकार, ये समानता का जो है अर्थ क्या होता है, यहाँ से कुछ बिंदु दिए हुए लिखा हुआ है कि सभी जो है व्यक्ति समान व्यक्तियों के सभी जो व्यक्ति हैं उसके जो है समान व्यक्तियों के साथ जो है समान कानून हो सभी व्यक्तियों के लिए और समान रूप से जो है लागू किया जाए, तो यही आपका जो है विधि के समक्ष समानता का अधिकार होता है। कहना मतलब जो समानता का अधिकार होता है चाहे कोई भी व्यक्ति हो उसके लिए जो है समान जो है कह सकते हो कानून हो, सभी के लिए बराबर हो और कानून जो है समान रूप से जो है सबको आरक्षण दे और जो है सभी के लिए जो है अवसर प्रदान करे, तो यही जो है विधि के समक्ष समानता का अधिकार कहलाता है। इसको आर्टिकल जो है चौदह से लेकर अठारह तक जो है इसको रखा गया, इतने आपको लिख देना है। और ये भी कहा गया है कि सभी व्यक्तियों के साथ जो है कानून का जो व्यवहार होगा बिना किसी भेदभाव के सभी के साथ जो है समान किया जाएगा। चलेगा, अगला देखिएगा, राष्ट्रपति की जो है आपातकालीन शक्तियों का आपको जो है वर्णन करना क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। और निर्वाचन आयोग आपका इलेक्शन कमीशन की भूमिका आपका वर्णन करना, ये भी क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। हम दोनों क्वेश्चन देखेंगे। भारतीय संविधान के हम सबसे पहले जो है हम राष्ट्रपति का जो है आपातकालीन जो इसका जो प्रावधान हम देखेंगे। तो भारतीय संविधान जो कि आपका आर्टिकल आपका जो है तीन सौ बावन के तहत जो है राष्ट्रपति को जो है आपातकालीन की घोषणा करने का अधिकार प्राप्त है। राष्ट्रपति को जो है देश में आपातकालीन की घोषणा करने का अधिकार जो है आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत मिला है।
और इस परिस्थिति में जो है आपातकालीन की घोषणा जो है राष्ट्रपति कब कर सकता है? मान लो जब देश में जो है आंतरिक असुरक्षा जो है अशांति हो और जब युद्ध से बाहरी कोई आक्रमण का खतरा हो, राष्ट्रपति को ऐसा प्रतीत हो रहा है कि भारतीय को जो है भारत की यानी किसी दूसरे देश से खतरा है भारतीयों को, तो आपातकालीन की घोषणा जो है किसी एक क्षेत्र में भी जो है संपूर्ण भारत में कर सकता है, या फिर जो है किसी राज्य में जो है संवैधानिक जो है तंत्र विफल हो गया है, यानी किसी राज्य में कोई कानून विफल हो गया है, दंगा ज़्यादा हो रहा है, तो उस स्थिति में भी जो है राष्ट्रपति जो होगा वहाँ जो है आपातकालीन की घोषणा कर सकता है। और साथ ही जब वित्तीय जो है स्थिरता या फिर जो है यानी साख को खतरा हो तब भी कर सकता है। कुछ और भी अधिकार हैं, जैसे कि देखा जाए हिसाब से राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों की हम बात की तो आपातकालीन की घोषणा करने का अधिकार तो है ही, और साथ में नागरिकों को जो है मौलिक अधिकारों को जो है निलंबित करने का भी अधिकार राष्ट्रपति को प्रदान है। तो जो नागरिकों को जो मौलिक अधिकार दिए हुए हैं उनको भी जो है निलंबित करने का अधिकार जो है राष्ट्रपति को है, और वित्तीय आपातकालीन की घोषणा करने का भी अधिकार जो है राष्ट्रपति को दिया गया है। और सरकारी जो है कर्मचारियों का जो वेतन होता है, जो उसके भत्ते मिलते हैं, उसको भी कह सकते हो, उसको भी कम करने का अधिकार जो है राष्ट्रपति को दिया गया है। और हम बात करें तो राष्ट्रपति को जो है आपातकालीन शक्तियाँ देने के पीछे का मकसद जो है देश की सुरक्षा, अखंडता तक, यानी देश की सुरक्षा और जो है उसकी अखंडता को जो है बनाए रखना है। और राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों का इस्तेमाल जो है असाधारण परिस्थितियों में किया जाता है, जैसे कि कोई बाहरी युद्ध से खतरा, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ही। यदि आपको लग रहा आतंकवादी हमला कोई हो रहा है तो वहाँ पर भी ऐसी स्थितियों में हो सकता है। और पर्यावरणीय आपदाओं पर भी जो है आपातकालीन की घोषणा हो सकता है। और गंभीर यदि कोई दुर्घटना हो गई, जैसे कि अभी आपने कोविड नाइन्टीन आपने सुना होगा, कोई पेंडेमिक आपकी कोई महामारी आ गई देश में फैल रही तेजी से, तो उस स्थिति में भी जो है राष्ट्रपति होगा आपातकालीन की घोषणा जो है कर सकता है, जिसको लॉकडाउन आप कहते हैं। चलेगा, अगला देखेंगे हम निर्वाचन आयोग क्या क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। तो निर्वाचन आयोग हम बात करें इलेक्शन कमीशन की, तो आपके संविधान जो आपकी जो आर्टिकल में आपके संविधान के दिया हुआ आपके 324, इसमें जो है निर्वाचन आयोग की जो है व्यवस्था की गई है कि निर्वाचन जो है कैसे किया जाएगा, इसमें वोट कैसे पड़ेगा, यानी कौन व्यक्ति जो वोट डाल सकते हैं, तो सब कुछ जो है आपके आर्टिकल जो है तीन सौ बावन के यानी 24 के तहत जो है इसमें वर्णन इसका किया गया है। हम देखेंगे इलेक्शन कमीशन क्या है, तो इसका जो है कार्य जो है निर्वाचित संबंधी होता है निर्वाचन कमीशन का। और इसमें जो है मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है दो अन्य जो है आयुक्त होते हैं। और इसके जो है कुछ निर्वाचन आयोग के कुछ कार्य होते हैं, जैसे कि निर्वाचन आयोग का जो कार्य होता है निर्वाचन क्षेत्रों का जो है निर्धारण करना इसका कार्य रहता है, और मतदाता सूची तैयार करना भी इसका कार्य रहता है, और राजनीतिक दलों को मान्यता देना, यानी राजनीतिक जो दल होते हैं, जो पार्टियां होती हैं, जो खड़ी होती है, इसको जो है मान्यता देना भी इसका कार्य रहता है। और राजनीतिक दलों का जो है चुनाव चिन्ह, यानी जो राजनीतिक जो दल होते हैं उसका चुनाव चिन्ह जो होता है ये भी जो है आवंटित करता है, ठीक है। और देखो और दलों की जो है मान्यता जो है समाप्त करना ये भी इसका जो है कार्य रहता है। और राजनीतिक दलों को जो चुनाव चिन्ह को जो है जब्त करना ये भी इसके कार्य रहते हैं। चुनाव चिन्ह दे सकता है उसको जब्त भी कर सकता है। और दलों के लिए जो है संचार जो है आचार संहिता, यानी जब इलेक्शन होता है तो आपने सुना होगा कि आचार संहिता लागू है, उससे पहले ही लागू हो जाती है, तो ये भी जो है लागू करना इसका कार्य रहता है इलेक्शन कमीशन का। और चुनाव प्रसार के लिए जो है नियम बनाना ये भी जो है इसके कार्य रहते हैं। और किसी दल के जो है विभाजन का जो है पर निर्णय देना ये भी इसका कार्य रहता है। तो इस तरह से आपको लिख देना है। अगला हम देखेंगे, फिर यहाँ से आपका सेक्शन आपका बी आपका स्टार्ट होगा। तो इसके हम प्रश्नों की बात करें तो टोटल इसमें आपके जो है सात प्रश्न आपके दिए हैं, जिसमें से केवल आपको चार ही प्रश्न आपको करना है। मैं सातों प्रश्न में करा दूंगा, जिससे कोई भी दिक्कत ना हो। मेरा एक एक वीडियो बहुत ही प्रॉपर रिसर्च के बाद ही मैं बनाता हूँ। कुछ भी यदि नहीं तैयार करते हो, आपका कल एग्जाम लगा हुआ, आज मेरा ये रात, रात में वीडियो देख रहे हो, पूरा ये वीडियो देख लेते हो तो गारंटी लेता हूँ कोई कमाई का लाल आपको फेल नहीं कर सकता। इसी से आप अच्छे खासे मार्क्स इसी पेपर से आप प्राप्त कर सकते हो। इसीलिए मैंने जितने भी पेपर में अपलोड करता हूँ साथ में इसके आंसर भी कराता चलता हूँ, क्योंकि काफ़ी हमारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो ना तो बुक खरीद पाते हैं या फिर जो है नहीं खरीद सकते हैं, क्योंकि उनको और भी कार्य भी करना रहता है। निरंतर जो है बीए की तैयारी ही नहीं करते हैं और भी जो है कार्यों में लगे रहते हैं। तो इसी कारण जो है मैं साथ में सॉल्यूशन भी कराता चलता हूँ, जिससे कोई भी दिक्कत ना हो हमारे स्टूडेंटों को, और अपने एग्जाम में जो है बिना किसी परेशानी के अपने एग्जाम में जो है विधिवत जो है वीडियो को देखकर एक बार में सब कुछ जो है कवर करके अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सके। इसीलिए पर, हमारा प्रयास रहता है निरंतर। इसीलिए मैंने सारी क्लासें दे दी हैं, कोई भी मैंने चार्ज नहीं लगाया है, कोई भी मैंने कह सकते हो फीस नहीं लेता हूँ। बहुत सारे चैनल आपको मिलेंगे पीडीएफ वगैरह के लिए, आपके जो है सिलेबस के लिए आपके जो है फीस भी पे करते हैं, कहते हैं कि इतने रुपये दीजिए। मैं कोई भी चार्ज नहीं लेता, आपको पीडीएफ चाहिए आप टेलीग्राम से ले सकते हैं फ्री में, कोई भी चार्ज नहीं आपको देना पड़ेगा। चलेगा, हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। चलेगा, अगला क्वेश्चन भी आपका आता है कि भारतीय जो है राष्ट्रीय कांग्रेस की उत्पत्ति जो है इसके विकास के कारणों की आपको विवेचना करना है। भारतीय जो है राष्ट्रीय जो कांग्रेस का जन्म कब हुआ और जो है स्वदेशी आंदोलन के महत्व की आपको जो है विवेचना करना है। क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण, हम दोनों क्वेश्चन देखेंगे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी आपके दिसंबर जो अठारह सौ पचासी ईस्वी में जो है इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो प्रथम अधिवेशन था वो था हुआ था अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को जो है बम्बई के जो है गोकुल दास तेजपाल कॉलेज में इसकी जो है इसका अधिवेशन हुआ था और इकतीस आपके दिसंबर तक ये चला और इसकी अध्यक्षता जो थे उमेश चंद्र जो है बनर्जी के द्वारा जो है की गई थी। तो इतना आपको लिख देना है। अगला देखो, स्वदेशी आंदोलन के जो है महत्व आपको बताना, क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। चलेगा, इसके महत्व देखेंगे। इस आंदोलन ने जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में जो है महिलाओं और छात्रों सहित कई लोगों को जो है सक्रिय रूप से जो है भाग लेने के लिए जो है प्रेरित किया। तो ये जो आंदोलन था स्वदेशी आंदोलन, ये कहीं ना कहीं देखा है महिलाओं को भी जो है इस आंदोलन में शामिल करने के लिए जो प्रेरित किया और साथ में छात्रों को भी शामिल किया, इस आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। सभी लोग मिलकर जो है आंदोलन का जो है सहयोग किए और इस आंदोलन में जो है निष्क्रिय प्रतिरोध के विचार को जो है पेश किया गया और इसका इस्तेमाल जो है महात्मा गांधी के बाद जो है भारत को जो है आज़ादी दिलाने में किया। और जो है इस आंदोलन ने जो है शहर में जो है मध्यम वर्ग से नेताओं की एक जो है पीढ़ी को जो है सामने लाया। इस आंदोलन ने जो है किसान, ग्रामीण किसान से जो है महत्वपूर्ण जो है समर्थन भी जो है प्राप्त किया। इस आंदोलन ने जो है भारतीयों में एकता, आत्मसम्मान, आत्मनिर्भर की भावना को जो है बढ़ाया। और इस आंदोलन ने जो है विदेशी सामानों की जो है बिक्री को जो है नुकसान पहुंचाया और जो है भारतीय उद्योगों को जो है प्रेरित किया। ये जो आंदोलन किया गया, ये विदेशी वस्तुओं का जो है बहिष्कार करने को इसमें कहा गया और अपनी स्वदेशी जो वस्तुएं थी, जो भारत में बनने वाली वस्तुएं थी, उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस्तेमाल करने के लिए कहा गया। और इस आंदोलन ने जो है राष्ट्रीय एकता की भावना को बढ़ाया। ये जो आंदोलन हुआ, इससे राष्ट्रीय एकता की भावना बढ़ी और जो है साथ ही भारतीयों को जो है उद्योग में जो है जान भी आई। यानी कहना मतलब ये जो आंदोलन हुआ, इसमें विदेशी वस्तुओं का जो है बहिष्कार किया गया, जिससे जो है भारतीयों को जो है उद्योग की जो है कह सकते हैं उसमें जान आई, उद्योग जो है कुछ बनाने की प्रेरणा मिली, क्योंकि सभी जो है भारतीय अपने देश की जो वस्तुओं का जो है यूज करेंगे तो उसकी खपत ज़्यादा होगी, तो वहाँ के जो उद्योग थे उसमें भी एक जान आई, कहना था वो भी स्टार्ट किए गए, उसमें जो है प्रॉपर जो है कार चलने लगा तेजी की ओर। और देखो इस आंदोलन ने जो है देशभक्ति कविताओं, लोक कथाओं और जो है गीतों के जो है पुनरुत्थान को भी जो है प्रेरित किया। तो ये जो आंदोलन था, देशभक्ति जो कविताएं थी, इसके लिए भी प्रेरित किया सभी को, और कथाएं जैसे कि हो गए देशभक्ति, देशभक्ति गीत हो गए, इसके लिए भी जो है प्रेरित किया लोगों को। और जो है स्वदेशी आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी, ये हुई थी 7 अगस्त 1905 ईस्वी को जो है इसकी कलकत्ता के जो है टाउन हॉल में इसकी शुरुआत हुई थी इस आंदोलन की। और इस आंदोलन ने जो है विदेशी वस्तुओं का जो है बहिष्कार किया गया, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। ये जो स्वदेशी आंदोलन था, इसका मेन उद्देश्य यही था कि ये जो आंदोलन था इसमें जो है जो विदेशी वस्तुएं थे इसको जो है बहिष्कार किया जाए और अपनी जो घरेलू वस्तुएं या फिर कह सकते हो अपने देश की जो वस्तुएं हैं, स्वदेशी जो वस्तुएं हैं, इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। तो इतना आपको लिख देना है, ज़्यादा कोई भी कठिन क्वेश्चन नहीं है। अगला देखो, भारतीय संविधान की जो विशेषता आपको बताना है, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन फंसेगा। अब राज्य के जो है नीति निषेधक तत्व, क्वेश्चन ये भी काफी महत्वपूर्ण है। और लोकसभा की जो विधायी शक्तियों का आपको जो है व्याख्या करना, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। सारे के सारे क्वेश्चन चलेगा, हम सभी क्वेश्चन हम देखेंगे बारी बारी से हम। तो भारतीय संविधान के सबसे पहले जो हम इसकी विशेषताएं देखेंगे, क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। तो भारतीय संविधान की पहली विशेषता हो जाएगी, ये लिखित एवं जो है एक लंबा एवं जो है लिखित संविधान है, ठीक है, दुनिया का सबसे लंबा और जो है लिखित संविधान है। और यह जो है व्यापक दस्तावेज है और कई जो है प्रावधान हैं, जैसे कि नागरिकता के जो है अधिकार, कर्तव्य और जो है विधायिका, कार्यपालिका और नगरपालिका के बीच जो है शक्तियों का बंटवारा, केंद्र और जो है राज्य सरकारों के बीच जो है विषयों का बंटवारा, सब कुछ जो है संविधान में इसमें मिलता है। यह जो है संघात्मक और जो है एकात्मक का मिश्रण भी है भारतीय संविधान, और जो है इसमें जो है कठोरता और जो है लचीलापन का मिश्रण भी देखने को मिलता है। और इसमें जो है मौलिक अधिकारों की रक्षा के साथ साथ जो है शासन के जो है सिद्धांतों को भी जो है रेखांकित किया गया है। और इसमें जो है देश के जो है प्रशासन का जो है मार्गदर्शन करने वाले नियमों और जो है विनियमों का जो है एक समूह भी है। और यह जो है भारत की सर्वोच्च विधि है और जो है अन्य सभी विधियों इसके जो है अधीन भी हैं। इसमें जो है सार्वभौमिक मताधिकार का जो है प्रावधान भी दिया गया है। जो भारतीय संविधान है इसमें मताधिकार यानी जो है मत के द्वारा जो है सरकार बनाई जाएगी, वोट के द्वारा जो है सरकार बनती है, तो ये भी इसमें प्रावधान है। इसमें जो है एकल जो है नागरिकता का जो है प्रावधान भी है। और इसमें जो है भारतीय आपका धर्मनिरपेक्षता यानी जो यानी धर्मनिरपेक्षता का मतलब क्या होता है, सभी धर्मों का जो है समान आदर करना, सम्मान करना, तो इसका भी जो है इसमें प्रावधान किया गया है। यह जो है संसदीय व्यवस्था पर आधारित भी है। और भारत के संविधान का जो मूल आधार है वो है भारत सरकार अधिनियम 1935 को जो है माना जाता है। तो इतने आपको लिख देना है। फिर अगला हम देखेंगे लोकसभा की जो है विधायी शक्तियाँ का वर्णन करना क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण। तो लोकसभा के हम विधायी शक्तियों की हम बात करें तो लोकसभा क्या होता है, लोकसभा जो होता है देश के शासन की और जो है कानून बनाने में जो है भाग लेती है। लोकसभा क्या होती है, देश के शासन के लिए जो है कानून बनाने में भाग लेती है और संसद के किसी भी जो है सदन में साधारण विधेयक जो है प्रस्तावित किया जा सकता है, लेकिन जो है दोनों सदनों में जो है पारित होना जरूरी होता है। और संसद और जो है भारतीय संविधान की जो है समवर्ती सूची और जो है संघ सूची में जो है वर्णित जो विषयों पर जो है कानून भी जो है बना सकती है। और लोकसभा जो है राज्यसभा के साथ जो है संविधान में जो है संशोधन कर संशोधन भी कर सकती है। तो लोकसभा जो है या राज्यसभा के साथ जो है संविधान में ये जो है संशोधन कर सकती है। और जो है लोकसभा जो है कार्यपालिका पर जो है ये नियंत्रण भी रखती है। और लोकसभा के जो है प्राधिकार और जो है अनुमोदन के बिना जो है कोई एक कोई जो है कर जो है एकत्र नहीं किया जा सकता है। और राष्ट्रपति द्वारा जो है जारी उप आदेशों को भी जो है लोकसभा द्वारा जो है अनुमोदित किया जाना जरूरी है। तो इस तरह से इसके आपको जो है लिख दीजिएगा। लोकसभा के बारे में और भी कुछ जानकारी जैसे कि दिए हुए कुछ बिंदु, जैसे कि लोकसभा के जो सदस्यों का जो चुनाव होता है ये वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है। और लोकसभा के जो सदस्यों की अधिकतम जो संख्या है वो पाँच सौ बावन है। और लोकसभा के सदस्य के लिए जो है आयु जो होती है वो चौबीस यानी पच्चीस वर्ष रखी गई है। और लोकसभा की जो पहली बैठक के लिए जो है नियम तारीख से जो है पाँच वर्ष तक जो है बनी रहती है। तो इतना आपको लिखना पड़ेगा। अगला देखिएगा कि भारतीय जो है राज्यों में जो है मुख्यमंत्री की जो शक्तियों का आपको परीक्षण करना है। मुख्यमंत्री की क्या शक्तियाँ होती है, इसकी नियुक्ति कैसे होती है, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। और भारतीय संविधान के जो है केंद्र राज्य के जो वित्तीय संबंधों की आपको जो है व्याख्या करना है, तो ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, तो हम इसको भी देखेंगे।
तो राज्यों में जो है मुख्यमंत्री की नियुक्ति कैसे की जाती है, उसकी शक्तियाँ एवं स्थिति का वर्णन कीजिए। तो राज्य की जो है मंत्री परिषद के जो है प्रधान को जो है मुख्यमंत्री कहा जाता है। तो राज्य का जो मंत्री परिषद होता है, इसका जो प्रधान होता है मंत्री परिषद का, इसको हम जो है मुख्यमंत्री कहते हैं। और मुख्यमंत्री जो होता है राज्य की कार्यपालिका का जो है वास्तविक प्रधान होता है। अतः जो है राज्य के प्रशासनिक ढांचे में जो है इसे लगभग वही स्थिति प्राप्त है जो केंद्र में जो है प्रधानमंत्री को प्राप्त है। कहना मतलब जैसे कि प्रधानमंत्री पूरे देश का होता है, ठीक है, यानी जो स्थिति प्राप्त होती पूरे देश को देखने की, सेम उसी प्रकार जो मुख्यमंत्री होता है उसको अपने राज्य का, जिस राज्य का मुख्यमंत्री होता है तो अपने राज्य का पूरा अधिकार होता है उसके अंदर कानून व्यवस्था बनाने का, ठीक है, नियम शर्तें बनाने के, तो सारे अधिकार उसको भी होता है। और मुख्यमंत्री के हम नियुक्ति की हम बात कर ले तो भारतीय संविधान के आर्टिकल आपके जो है, जो कि एक सौ चौंसठ के में जो है कहा गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है राज्यपाल करेगा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। और व्यवहार के अंतर्गत जो है राज्यपाल के द्वारा जो है विधानसभा में बहुमत दल के नेता को ही जो है मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाएगा। राज्यपाल तो इसकी नियुक्ति करता है, लेकिन इलेक्शन के द्वारा होता है। इसमें यानी जो ज़्यादा जिसके पार्टी के व्यक्ति होंगे, जिसको ज़्यादा जिसके विधायक होंगे, तो इसी ही जो है मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाएगा इलेक्शन के माध्यम से, ठीक है। और जो है मुख्यमंत्री की जो है नियुक्ति के संबंध में जो है राज्यपाल दो परिस्थितियों में जो है अपने विवेक जो है का जो है प्रयोग कर सकता है, या जो है यदि जो है विधानसभा में किसी एक जो है राजनीतिक दल को जो है स्पष्ट जो है बहुमत न प्राप्त हो और जो है एक से अधिक यानी पक्ष जो है मुख्यमंत्री के पद के दावेदार हो और जो है वह स्थिति जो है उस समय हो सकती है जब विधानसभा के जो है बहुमत दल का कोई जो है सर्वमान्य नेता ना हो। और उन्नीस सौ छियासठ से लेकर 1970 तक जो है, इसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर अठहत्तर ईस्वी तक के काल में जो है एवं जो है उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में जो है कुछ राज्यों में जो है ऐसी जो है स्थितियाँ जो है उत्पन्न हो गई थी। तो कहना मतलब ये था कि कुछ ऐसी भी स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं जैसे कि यानी किसी जो है राजनीतिक दल को हो स्पष्ट बहुमत न प्राप्त हो और जो एक से अधिक यानी जो पक्ष हैं मुख्यमंत्री के जो है दावेदार हो, तो ऐसी भी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसके हम कार्य एवं शक्तियों की हम बात कर लें तो शक्तियों की इसकी हम बात करें तो इसकी बहुत सारी शक्तियाँ रहती हैं मुख्यमंत्री की, जैसे कि जो है मंत्री परिषद का निर्माण करना इसका पहली शक्तियाँ हो गई। तो जो मुख्यमंत्री होता है इसका प्रथम कार्य यही रहता है कि मंत्रिपरिषद का जो है निर्माण करना इसका प्रमुख कार्य रहता है और जो है ये मंत्रिमंडल का जो है कार्य संचालन करना। तो मुख्यमंत्री जो है मंत्रिमंडल की जो है बैठकें बुलाता है तथा जो इसकी अध्यक्षता भी करता है और साथ में बैठने के लिए जो है एजेंडा उसकी सूची मुख्यमंत्री के द्वारा जो है तैयार की जाती है और यह जो है मुख्यमंत्री प्रभावशाली है जो मंत्रिमंडल की जो है समस्त कार्यवाही जो है मुख्यमंत्री की जो है इच्छा अनुसार ही जो है संपादित होती है।
और जो है मुख्यमंत्री के हम शक्तियों की यानी कार्य की बात करें तो शासन के जो है विभिन्न यानी विभागों की जो है समन्वयन करना भी इसका कार्य रहता है। मुख्यमंत्री इस बात का जो है प्रयत्न करता है कि शासन के लिए जो है सभी विभाग जो एक तिहाई रूप में जो है कार्य करेंगे और यदि मंत्रिपरिषद के जो है दो या दो से अधिक सदस्यों में किसी प्रकार के जो है मतभेद उत्पन्न हो जाए तो उसके द्वारा जो है कई मतभेदों को जो है दूर का जो है समन्वय स्थापित किया जाता है और मुख्यमंत्री के रूप में जो है विभिन्न विभागों को जो है आदेश निर्देश में जो है स्थित में या आदेश जो निर्देश देने की जो स्थिति होती है ये भी होती है इसी के द्वारा। और मंत्री मंत्री को जो है कार्य का बंटवारा करना, तो मुख्य जो मुख्यमंत्री होता है भारत यानी राज्य का, तो मुख्यमंत्री जो होता है ये मंत्री मंत्री जो होते हैं उसके कार्य का बंटवारा भी करते हैं, उसमें परिवर्तन भी करते हैं, तो ये भी इसका कार्य रहता है। और मंत्री परिषद और जो है राज्यपाल के बीच जो है ये संबंध भी जो है स्थापित करता भी होते हैं। इस तरह से आपको लिख देना है। फिर हम देखेंगे भारतीय संविधान के आपके जो है आर्टिकल आपके जो है बारह, जो कि भाग बारह और जो है आर्टिकल आपके जो है दो सौ अड़सठ से जो है दो सौ तिरानवे तक जो है केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों से जो है जुड़ी जानकारी दी जाती है। तो केंद्र राज्य वित्तीय संबंधी जो ये संबंध है ये आपके आर्टिकल जो है जो कि भाग आपके जो है बारह में जो है आर्टिकल दो सौ अड़सठ से जो है दो सौ तिरानवे तक जो है केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों इसकी जो है जानकारी मिलती है, इससे इसमें जो है इसका जिक्र किया गया है। और इस संविधान के जरिए जो है केंद्र और जो है राज्य के बीच जो है वित्तीय संसाधनों उसकी जिम्मेदारियों की जो है बंटवारा का जो है नियमन किया जाता है। और इसमें जो है कराधान शक्तियाँ, अनुदान सहायता, राजस्व बंटवारा और जो है अन्य वित्तीय मामलों से जो है जुड़ी इसमें जो है जानकारी दी जाती है। तो इससे कुछ संबंधी जैसे महत्वपूर्ण बिंदु है आपके केंद्र राज्य वित्तीय संबंध में कौन कौन से इसके बिंदु है ये भी हम देखेंगे, इसके बीच में कैसा संबंध रहता है। तो संसद और जो है राज्य विधानमंडल को जो है क्रमशः जो है संघ सूची और जो है राज्य सूची में जो है शामिल विषयों पर जो है कर लगाने का अधिकार है और कराधान की जो है अपशिष्ट जो है सख्त सिर्फ जो है संसद के पास होती है और केंद्र सरकार राज्य को जो है राजस्व का जो है अनुदान दे सकती है और केंद्र और जो है राज्य के बीच जो है करों के जो है बंटवारे की जो है सिफारिश करने के लिए वित्त आयोग की स्थापना की गई है। जो आपका केंद्र सरकार होती है, जो आपकी राज्य सरकार होती है, तो इसके बीच में जो कर होता है, जो टैक्स होता है, इसका बंटवारा करने के लिए जो है वित्त आयोग जो है इसकी स्थापना की गई है। और केंद्र सरकार एकत्रित जो है शुद्ध कर आय को जो है केंद्र और जो है सर राज्य के बीच में बांटती है और इसमें जो है नियम कर, व्यक्तिगत कर, केंद्रीय जो है जीएसटी, एकीकृत वस्तु एवं जो सेवा, ये सारी जो इसमें शामिल है। और संघ सूची में जो है सूचीबद्ध वस्तुओं का जो है स्टाफ शुल्क लगाने का जो अधिकार केंद्र सरकार का ही है और ये शुल्क जो है राज्य द्वारा लगाए जाते हैं और जो है इनके द्वारा जो है एकत्र किए जाते हैं। तो इतना इतना आपको लिख देना है। अब हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत में जो है राज्यपाल के जो है इसके कार्य आपको बताना है, इसकी भूमिका, इसके कार्य का आपको जो है वर्णन करना है। क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, एग्जाम में फंसेगा। चलेगा।
तो भारत में जो है राज्यपाल की जो है बदलती भूमिका आपको बताना सबसे पहले हम ये देखेंगे, फिर इसके हम कार्य हम देखेंगे। तो राज्य की जो है कार्यपालिका में जो है राज्यपाल और जो है एक मंत्री जो है परिषद होती है। राज्य की जो कार्यपालिका होती है इसमें जो है एक राज्यपाल होता है और जो है एक मंत्री परिषद होता है। और राज्यपाल जो है राज्य की कार्यपालिका का जो है संवैधानिक प्रधान होता है। राज्यपाल जो होता है ये जो स्टेट होता है ये राज्य की कार्यपालिका का सबसे जो है संवैधानिक प्रधान होता है और जबकि मंत्री परिषद जो है राज्य की जो है कार्यपालिका का जो है वास्तविक प्रधान होता है। आपके आर्टिकल एक सौ जो है तिरपन के अनुसार जो है प्रत्येक राज्य में जो है एक राज्यपाल होगा। आर्टिकल जो है आपके तिरपन में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य का जो है एक राज्यपाल होगा और एक ही व्यक्ति जो है एक से अधिक जो है राज्यों का राज्यपाल जो है हो सकता है। लेकिन जो संविधान निर्मित इस बात पर जो है एक मत में जो है सहमत नहीं थे और राज्यपाल की नियुक्ति जो है की जाए और उसके बाद को जो है निर्वाचित बनाया जाए तो निर्वाचन के जो है संबंध में भी जो है मतभेद था और उसे जो है वयस्क मताधिकार द्वारा जो है प्रत्यक्ष रूप से जो है निर्वाचित किया जाए या जो है विधानसभा के द्वारा जो है निर्वाचित हो, यानी बाद में यह जो है निर्णय लिया गया कि यदि राज्यपाल जो है जनता द्वारा जो है निर्वाचित होगा तो वह जो है अपने को जो है मुख्यमंत्री एवं जो है मंत्री परिषद से जो है अधिक शक्तिशाली समझेगा। और ऐसी स्थिति में जो है राज्यपाल और जो है मंत्री मंडल ने जो है संघर्ष की जो है स्थिति हो सकती है। और इस यानी इन जो सभी विवादों से बचने के लिए जो है संविधान निर्माता इस निष्कर्ष पर जो है पहुँचने की जो है राज्यपाल पद का जो है निर्वाचन व्यक्ति ना होकर जो है राष्ट्रपति द्वारा जो है इसकी नियुक्ति जो है होगी। तो राज्यपाल की नियुक्ति जो होगी ये राष्ट्रपति के द्वारा हो, होगी, ना कि जो है व्यक्तियों के द्वारा। तो इतना आपको लिख देना है। इसके बाद हम कार्य की बात करें राज्यपाल के, तो राज्यपाल के जो कार्य होते हैं ये जो है राज्य सरकार का जो है कार्यकारी ये प्रमुख होता है और जो है राज्य सरकार के जो है सभी कार्यकारी निर्णय इसके जो है नाम पर ही जो है लिए जाते हैं। और राज्यपाल जो है राज्य विधानमंडल का जो है सत्र बुलाता है और उसका जो है सत्र सत्रवासन भी जो है करता है। और राज्यपाल जो होता है ये जो है राज्य विधानसभा द्वारा पारित जो है अधिवे हाँ विधेयकों को जो है अंतिम जो है स्वीकृति भी देता है। और राज्यपाल जो है राज्य के जो है आकस्मिक जो है निधि का प्रबंधन भी ये करता है। और राज्यपाल जो होता है अदालत द्वारा जो है दोषी ठहराए गए व्यक्तियों को जो है क्षमादान भी जो है दे सकता है। यानी जो राज्यपाल होता है किसी अदालत में किसी को तो फांसी की सजा हो गई है तो ये जो है इसको जो है कह सकते हो क्षमादान भी करा सकता है, दे सकता है, उसकी सजा को माफ़ भी कर सकता है, उसकी सजा को कम करा सकता है। तो ये भी इसके जो है कार्य हैं। और राज्यपाल जो है मुख्यमंत्री के सलाह पर जो है अपने सर्वोत्तम निर्णय जो के मुताबिक जो है विधानसभा को जो है भंग भी कर सकता है। तो ये जो है मुख्यमंत्री की जो है सलाह पर ये जो सर्वोत्तम निर्णय के मुताबिक जो है विधानसभा को जो है भंग करने ये भी कर सकता है, इसका कार्य है। और जो है राज्यपाल जो है राज्य के जो है लोकतांत्रिक ढांचे में जो है एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और राज्यपाल जो है केंद्र और जो है राज्य सरकार के बीच एक जो है सेतु के रूप में जो है काम करता है।
और राज्य जो है पाल जो होता है, राज्य के मामले में जो है प्रबंधन में संविधान और जो है कानून की जो है रक्षा करता है, उसकी सुरक्षा करता है और उसको जो है जो है इसका बचाव भी करता है। और राज्यपाल जो होता है, लोक सेवा आयोग के जो है अध्यक्ष और उसके अन्य सदस्यों की जो है नियुक्ति भी राज्यपाल करता है। तो इसके कार्य आपको लिख देना है। फिर यहाँ से आपका सेक्शन आपका सी आपका स्टार्ट हो गया, तो इसके हम प्रश्नों की बात कर ले तो टोटल इसमें आपके चार प्रश्न आपके हैं, जिसमें से आपको केवल दो आपको करना पड़ेगा। मैं चारों करा दूंगा जिससे कोई भी आपको दिक्कत ना हो। चलेगा, देखिएगा। तो पहला इसका जो क्वेश्चन था कि भारतीय संसदीय जो है लोकतंत्र में जो है प्रधानमंत्री की भूमिका की आपको जो विवेचना करना, क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री की क्या भूमिका रहती है? तो प्रधानमंत्री जो होता है भारत सरकार के जो है प्रमुख होते हैं, यानी भारत सरकार का जो होता है ये प्रधानमंत्री शासन ही होता है भारत में, क्योंकि यही प्रमुख होता है पूरे भारत का। और और जो है मंत्रिपरिषद के जो है संवैधानिक नेता भी ये होते हैं और प्रधानमंत्री जो है मंत्री परिषद के जो है बैठकों की जो अध्यक्षता करते हैं और बैठकों की जो है कार्यसूची भी जो है तय करते हैं। और प्रधानमंत्री जो होता है मंत्रिमंडल के जो है मंत्रियों को जो है प्रभार का जो है वितरण भी करते हैं और साथ ही मंत्रिमंडल में जो है बदलाव भी कर सकते हैं। और प्रधानमंत्री जो होता है देश की जो है विदेशी नीति जो है तय करते हैं और प्रधानमंत्री जो है संसद के जो है सत्तारूढ़ दल का जो है नेता भी होते हैं। और प्रधानमंत्री जो है राष्ट्रपति को जो है सलाह देते हैं कि जो है संसद सत्र जो है बुलाया जाए या फिर जो है स्थगित किया जाए। और जो है प्रधानमंत्री जो है राष्ट्रपति को जो है सलाह देते हैं कि लोकसभा जो है भंग की जाए या फिर जो है चुनाव कराया जाए, तो ये भी जो है प्रधानमंत्री ही सलाह देता है राष्ट्रपति को। और प्रधानमंत्री जो है राष्ट्रपति को जो है सलाह देते हैं कि उच्च न्यायपालिका और जो है प्रमुख जो है प्रशासनिक पदों का पर जो है नियुक्ति की जाए या फिर ना की जाए, ये भी इसका जो है देते हैं, सलाह देते हैं। और जो है प्रधानमंत्री जो है देश के समग्र आर्थिक और जो है वित्तीय प्रबंधन के लिए जो है जिम्मेदार भी होते हैं। और प्रधानमंत्री जो है राष्ट्रीय आपातकालीन के समय जो है भारत की सुरक्षा के जो लिए जो है उठाए गए, उठाए जाने वाले जो उपाय होते हैं, इस पर भी जो है राष्ट्रपति को जो है सलाह देते हैं। यानी कोई मान लो जो आपकी आपातकालीन की स्थिति आ गई तो इस समय में जो है आपातकालीन की स्थिति वैसे तो राष्ट्रपति करता है, लेकिन इसमें जो सलाह होती है प्रधानमंत्री की भी सलाह होती है, तभी जो है कह सकते हो बिना इसके सलाह की जो है ये कह सकते हो आपातकालीन की घोषणा नहीं करता है। तो इतना इस तरह आपको लिख देना है। फिर अगला हम देखेंगे भारतीय संविधान की जो है प्रस्तावना में क्या कहा गया है, इसकी व्याख्या करना क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। चलेगा इसको हम देखेंगे। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना क्या है सबसे पहले हम दे, देखेंगे। तो भारतीय संविधान की एक जो है प्रस्तावना है जिसमें कहा गया है कि भारत एक जो है लोकतंत्र, गणतंत्र, संप्रभु, समाजवादी और जो है धर्मनिरपेक्ष एक राज्य है। तो ये कहा गया है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में। और समाजवादी एवं जो है धर्मनिरपेक्षता को जो है आपके जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है बयालीसवें संशोधन, संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो है जोड़ा गया। अर्थात जो है भारत के जनता द्वारा एक चुनी गई गई जो है सरकार होगी और राष्ट्रपति एक जो है निश्चित अवधि के लिए होगा और आंतरिक और जो है बाह्य मामलों में जो है भारत स्वतंत्र रहेगा और सभी के साथ जो है समान और जो है धार्मिक स्वतंत्रता रहेगी। तो संविधान में यही कहा गया है कि जो है।
कि यहाँ का जो राष्ट्रपति होगा वो जो है एक निश्चित अवधि के लिए होगा और यहाँ पर जो है जनता के द्वारा जो है चुनी सरकार की होगी और जो है आंतरिक और बाह्य मामलों में जो है भारत स्वतंत्र रहेगा और सभी के साथ, चाहे वह किसी के धर्म का हो या फिर किसी जात का हो, सभी के साथ जो है समान व्यवहार होगा और सभी को धार्मिक स्वतंत्रता जो है होगी। तो ये जो है भारतीय संविधान में कहा गया है। अब अगला देखेंगे। भारतीय संविधान की विशेषताओं की हम बात के क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम में फंसेगा। तो इसकी विशेषताओं की बात की तो आपका लिखित और जो निर्मित संविधान इसकी पहली विशेषता हो जाएगी। तो भारत का जो संविधान है ये दुनिया का सबसे बड़ा संविधान है और लिखित और जो है ये निर्मित संविधान है। और जो है संघात्मक शासन में इसमें जिक्र किया गया, ये भी विशेषता है। और आपका संघात्मक शासन और विश्व का सबसे जो है व्यापक संविधान, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि विश्व का सबसे बड़ा संविधान ये है, भारत का ही संविधान है। और जो है न्यायपालिका की जो है स्वतंत्रता, ये भी जो है इसकी विशेषता है। और विशेषता की बात करें तो मौलिक अधिकार एवं जो है निषेध तत्वों की इसमें व्यवस्था की गई है और धर्मनिरपेक्ष राज्य, इसका भी जो है भारतीय संविधान में एक स्थान दिया गया है। इसके हम मौलिक अधिकारों की बात करें, भारतीय संविधान के मौलिक अधिकार, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है, क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण हंड्रेड परसेंट फंसेगा, इसको भी देखिएगा। तो भारतीय संविधान में जो है मौलिक अधिकार की बात करें तो आपके आर्टिकल जो है चौदह से जो है पैंतीस तक जो है भारतीय नागरिकों को जो है छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं? टोटल छह दिए गए हैं। पहला दिया गया है समानता का अधिकार, कि सभी के साथ जो है समानता का अधिकार किया जाएगा, किसी के पास जो है जातिवाद या फिर कह सकते हो भेदभाव नहीं किया जाएगा, जात के आधार पर, धर्म के आधार पर सभी को जो है समान अवसर मिलेंगे, कानून सभी के साथ जो है समान व्यवहार करेगा। और जो है स्वतंत्रता का अधिकार, यानी स्वतंत्रता का अधिकार जो है सभी नागरिकों को जो स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, घूमने की, टहलने की, सभा करने की, देश में भ्रमण करने की, तो स्वतंत्रता दी गई सभी नागरिकों को, चाहे किसी भी धर्म का हो। और जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो शोषण के विरुद्ध भी अधिकार दिया गया है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, पूजा पाठ की जो है स्वतंत्रता दी गई है। और जो संस्कृत एवं जो है शिक्षा संबंधी जो है ये भी जो है अधिकार दिया गया है। और संवैधानिक आपका उपचारों का अधिकार ये भी जो है दिया गया। तो टोटल इसके जो है मौलिक अधिकार कितने, तो छः हैं, इतने आपको रट लेना है, आपको लिख देना है, ठीक है। चलेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि भारतीय संविधान में जो है वर्णित मौलिक अधिकारों की आपको व्याख्या करना। अभी मैंने आपको मौलिक अधिकार मैंने आपको बता दिए हैं, टोटल छह आपके मौलिक अधिकार थे। और जो है अगला देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय के कार्य एवं शक्तियों की आपको विवेचना करना। तो हम देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय के कार्य एवं शक्तियां हम देखेंगे। मौलिक अधिकार अभी मैंने आपको करा ही दिया है, तो यही आपके मौलिक अधिकार के छः आपके टोटल आपके छः जो है आपके मौलिक अधिकार है। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और जो है संस्कृत एवं शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो टोटल इसमें आपके जो है छः आपके जो है मौलिक अधिकार है, ये आपको लिखना है, ठीक है। अब सर्वोच्च न्यायालय के जो है कार्य एवं शक्तियों की हम विवेचना करेंगे, क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। इसके हम कार्य एवं शक्तियों की हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के जो है निचली अदालतों के जो है फैसले पर जो है रोक लगाने और उन्हें जो है बदलने का अधिकार है। तो सर्वोच्च न्यायालय क्या है, अदालतों के जो फैसले होते हैं उसमें रोक भी लगा सकती है, उसे बदलने का भी अधिकार जो है सर्वोच्च न्यायालय को दिया गया है। और सर्वोच्च न्यायालय के फैसले जो है सभी अदालतों पर जो है बाध्यकारी होते हैं।
यानी सर्वोच्च जो न्यायालय होता है, कोई फैसला दे दिया तो उसके नीचे जितने भी न्यायालय कोई भी उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता, ये दिया गया, कहा गया इसमें। और सर्वोच्च न्यायालय के जो है फैसले को जो है भविष्य के सामने भी जो है मार्गदर्शन के रूप में जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। और सर्वोच्च न्यायालय को जो है संविधान की जो है व्याख्या करने का जो अधिकार भी है। और सर्वोच्च न्यायालय को जो है असंवैधानिक कानून को जो है रद्द करने का भी अधिकार दिया गया है। और सर्वोच्च न्यायालय जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के जो है चुनाव से जो है जुड़े विवादों का फैसला भी करता है। तो जो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उपराष्ट्रपति का, तो इससे कोई जुड़ा कोई विवाद हो गया है तो ये भी जो है इसका भी जो है निवारण जो है इसका भी जो फैसला होता है सर्वोच्च न्यायालय करती है। और सर्वोच्च न्यायालय की जो, को जो है संसद, सरकारी निकायों, राष्ट्रपति और जो है राज्य सरकार से जुड़े जो है मामलों को जो है सुलझाने का अधिकार भी दिया गया है। और जो है सर्वोच्च जो है न्यायालय के पास जो है न्यायिक जो है अधीक्षण की जो है शक्तियाँ भी हैं। और सर्वोच्च न्यायालय के पास जो है मानहानि के लिए जो है दंडित करने का अधिकार भी है। और सर्वोच्च न्यायालय के पास जो है जनहित याचिकाओं के जरिए जो है लोगों को जो है न्याय दिलाने की शक्ति भी है। और सर्वोच्च न्यायालय के पास जो है कानूनी सहायता समिति भी है। तो इतनी आपको जो है लिख देना है। इसके जो है यहाँ से कार दिए शक्ति एवं कार दिए थे सर्वोच्च न्यायालय के, लिख देना। पूरा मैंने पेपर सोल्व करा दिया, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटा है। इतने तैयार कर लो, कुछ भी नहीं देख के जाते हो, यही देख के वीडियो जाते हो तो आसानी से इस पेपर में आप पचहत्तर के नंबर का पूरा पेपर आएगा। अब इसमें इस पेपर के माध्यम से कम से कम यदि हम बात करें तो पैंसठ नंबर, पैंसठ से हो सकता है आपका सत्तर नंबर आपके इसी पेपर से आपका क्लियर हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसलिए सभी कर उठकर जरूर जाइएगा सभी प्रश्नों को। इसी प्रकार मैंने सभी model paper मैंने दे रखे हैं, प्लेलिस्ट में जाकर जरूर वॉच कीजिएगा और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you for watching this video.